बहुत बार लोग ये पूछते हैं कि Facebook Ad पे कितना खर्चा आता है और कितने रुपए में कितने लोगों तक पहुंच जाता है। हालांकि फेसबुक भी इसको क्लियर नहीं करता है, बट जब आप ऐड चलाते हैं तो सारी पिक्चर क्लियर हो जाती है। तो मैंने आज हिंदू नववर्ष, युगादी, गुड़ी पड़वा के ओकेजन पर एक अपना ऐड चलाया, जिसमें मैं सिर्फ लोगों को नवरात्रि विश कर रहा हूँ, हैप्पी न्यू ईयर, हिंदू नववर्ष की जो है शुभकामनाएं मैं दे रहा हूँ। और आप देख सकते हैं कि दस हज़ार तीन सौ तेरह लोगों तक ये जो है रीच, अब उन्होंने ध्यान दिया नहीं दिया वो अलग बात है, बट उनकी स्क्रीन पे ये दिखाई दिया है। अब उन्होंने देखा या नहीं देखा वो अलग बात है। रीच का मतलब है कि आया उनके सामने से गुजर गया, राइट। और इसकी जो कॉस्ट आई है पर रिजल्ट वो पाँच पाँच रुपये इक्यानवे पैसे है। साठ रुपये में ये आपका दस हज़ार तीन सौ तेरह लोगों तक पहुंचा है। इसका मतलब है कि छः रुपये में लगभग एक हज़ार लोगों तक, यानी छः रुपये खर्च करके आप एक हज़ार लोगों तक अपना मैसेज पहुंचा रहे हो। इससे बढ़िया बात क्या हो सकती है। छः रुपये में एक हज़ार और साठ रुपये में दस हज़ार। मैंने दो सौ रुपये का ऐड चलाया है, इसका मतलब है छः तीन अठारह, राइट। तो दो सौ रुपये में छः तीन अठारह यानी तीस हज़ार लोगों तक मेरी जो है शुभकामनाएं आज पहुंच जाएंगी। अब बात आती है एंगेजमेंट वगैरह पे, तो यहाँ ये जो ऐड है वो ऐसा दिखता है। देखो ये नवरात्रि ऐड है, इस पर क्लिक किया हमने तो उसके हम एड सेट में आ चुके हैं। एड सेट में आपको दिख रहा है कि दस हज़ार तीन सौ तिरसठ लोगों तक पहुंचा, रीच दस हज़ार तीन सौ तिरसठ है, इम्प्रेशन मतलब दस हज़ार तीन सौ सड़सठ लोगों ने देखा, वो बातें की है लगभग इम्प्रेशन रीच कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, राइट। और ये ऐड मैंने तीन दिन के लिए चलाया है। नवरात्रों की शुभकामनाएँ, हिंदू नववर्ष की शुभकामनाएँ तीन दिन तो चलेंगी, क्योंकि अंग्रेज़ी नववर्ष की भी एक महीना चलती है हैप्पी न्यू ईयर की, राइट। और एड्स के अंदर अगर हम चले जाएँ तो ये जो मैंने यहाँ पे दो ऐड लगाए, एक नॉर्मल ऐड था क्रिएटिव और एक था वीडियो ऐड। तो जो वीडियो ऐड है वो अभी भी रिव्यू में है, वो चालू नहीं किया है इन्होंने। और ये है इस तरीके का ये परफॉर्मेंस है, तो बड़ा सही लगा। छः रुपये में एक हज़ार लोगों तक आप पहुँच रहे हैं, राइट। तो I hope आपको क्लियर पिक्चर मिल रही होगी कि अवेयरनेस एड नहीं है ये, सॉरी ये एंगेजमेंट ऐड है। Let me show you clearly. ये है आपका अवेयरनेस एड, सबसे बढ़िया ऐड है अवेयरनेस एड। इसमें क्या होता है कि कोई रिजल्ट्स नहीं मिलते आपको, बट आपका जो मैसेज है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाता है। आपकी जो फेस वैल्यू है वो हो जाती है, रिकॉल वैल्यू लोगों को पता चल जाता है आप मार्केट में हो, दिख रहे हो। तो नेक्स्ट टाइम जब आप कोई चीज़ लेकर आओगे तो लोग विश्वास करेंगे। आप डायरेक्ट लीड्स के लिए जाओगे और डायरेक्ट सेल्स के लिए जाएंगे तो बहुत कम जो है रिस्पॉन्स आएगा। बट आप शुरू में अगर फेसबुक का जो अवेयरनेस एड चला लेंगे एक दो महीने तीन महीने, तो बाद में जब आप लीड्स का और या फिर सेल्स का ऐड चलाएंगे तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आपका आने वाला है। तो I hope आपको एक क्लैरिटी मिली होगी कि फेसबुक पर कितना पैसा खर्च करने के बाद कितना अच्छा रिजल्ट आ सकता है। इसका जो बजट हमने रखा है वो दो सौ रुपये रखा है, आप यहाँ देख सकते हैं दो सौ रुपये डेली। और जो इसका जो रिज़ल्ट आया है वो आया है साठ रुपये में दस हज़ार, यानी छः रुपये में एक हज़ार लोगों तक ये पहुंचा है। Thank you very much. जुड़े रहिए चैनल से, सब्सक्राइब कर लीजिए और बहुत सारी वीडियोस हैं डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, ऑटोमेशन से रिलेटेड और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो that's all, thank you very much.